नमस्कार। प्रश्न बैंक प्रश्नोत्तरी श्रृंखला के अंतर्गत आज हम कक्षा दसवीं के द्वितीय भाग काव्यबोध द्वितीय इकाई को लेकर प्रस्तुत हुए हैं। यह इकाई टोटल दस नंबर की आनी है और इसमें छः नंबर के जो हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएँगे, दो नंबर के दो अंक वाले प्रश्न आएँगे और दो अंक वाले यानी दो प्रश्न आएँगे। सबसे पहले देखते हैं वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के सही उत्तर। तो वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के सही उत्तर को देखते हैं। पहला प्रश्न है, रसात्मकम वाक्यम काव्यम, रसयुक्त वाक्य ही काव्य है। ये परिभाषा किस आचार्य की है? तो ये परिभाषा आचार्य विश्वनाथ की है। याद रखेंगे आप सभी लोग। काव्य के भेद होते हैं तो काव्य के मुख्य रूप से दो भेद होते हैं। किस काव्य के छंद एवं कथा के धागे में माला की तरह गुथे होते हैं? तो ये प्रबंध काव्य की परिभाषा है एक प्रकार की। आलंबन और उद्दीपन का संबंध होता है तो आलंबन और उद्दीपन का जो संबंध होता है वो विभाव से होता है। संचारी भावों की संख्या तैंतीस होती है। जुगुप्सा यानी घृणा किस रस का स्थायी भाव है? तो ये बीभत्स का है। लय, तुक, यति, गति, मात्रा एवं चरण से युक्त रचना को कहते हैं तो इसे हम छंद कहते हैं। किस आ, अगला प्रश्न है, किस वार्णिक छंद के प्रत्येक चरण में इकतीस वर्ण होते हैं? तो ये इसका सही उत्तर होगा कवित्त। कवित्त। और अगला प्रश्न है, काव्य की शोभा बढ़ाने वाले कारक को कहते हैं? तो आप सभी को पता है अलंकार कहते हैं। दोहा छंद के द्वितीय और चतुर्थ चरण में मात्राएं होती हैं तो ये ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। उसके प्रथम एवं तृतीय चरण में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और द्वितीय और चतुर्थ में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर और देखते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला प्रश्न है, नायक के जीवन की किसी एक घटना अथवा हृदय स्पर्शी अंश का पूर्णता के साथ अंकन खाली स्थान काव्य में किया जाता है तो ये खंड काव्य में किया जाता है। अभिनय तत्व की प्रधानता खाली स्थान काव्य में होती है तो ये दृश्य काव्य में होती है। काव्य में रस का अर्थ खाली स्थान स्वीकार किया जाता है, आनंद इसमें होगा, आनंद स्वीकार किया जाता है। नायक नायिका के संयोग या वियोग का वर्णन श्रृंगार रस में होता है।
कविता के रचना विधान को क्या कहते हैं? तो इसे छंद कहते हैं। चौपाई के प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएँ होती हैं और छंद खाली स्थान कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के होते हैं, वार्णिक और मात्रिक। जहाँ लोक की मर्यादा को पार करके किसी वस्तु का अत्यंत बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाता है, वहाँ खाली स्थान अलंकार होता है तो अतिशयोक्ति अलंकार होता है। वीर रस का स्थायी भाव है तो उत्साह है इसका उत्तर। और अगला है बार बार मोहि लागी बुलावा पंक्ति में अलंकार है तो इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। पुनरुक्ति जब प्रकाश अलंकार को जब हम पढ़ा देंगे, जब हम अलंकार पढ़ाएँगे, जब कोई शब्द दो या दो से अधिक बार आ जाए तो वहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। चलते हैं सही जोड़ी पर। तीन सही जोड़ी दी गई हैं। पहली सही जोड़ी देखते हैं, कामायनी को मिला देंगे हम महाकाव्य से, तो कामायनी को मिलाएँगे महाकाव्य से। पहली जोड़ी को कामायनी को महाकाव्य से मिलाएँगे, दोहा को मिलाएँगे छंद से, सुदामा चरित को मिलाएँगे खंड काव्य से, नाटक को मिलाएँगे दृश्य काव्य से और शांत रस को मिलाएँगे निर्वेश से। इसके बाद शांत रस को निर्वेश से मिलाना है। इसके बाद काव्य की आत्मा को, काव्य की आत्मा जो है वो हम मिलाएँगे रस से और छंद के प्रकार मिलाएँगे मात्रिक छंद से। चौपाई चौपाई नहीं, छंद के प्रकार, इसको फिर से देख लीजिए। काव्य की आत्मा को मिलाएँगे रस से, छंद के प्रकार को मिलाएँगे दो से, दो प्रकार होते हैं ना, मात्रिक और वार्णिक, और चौपाई को हम मिलाएँगे मात्रिक छंद से। तीन वर्णों का मेल गण कहलाता है और बिहारी सतसई श्रृंगार परक रचना है। इसके बाद चलते हैं तीसरे सही जोड़ी पर, और ये जोड़ी है अलंकार। अलंकार को मिलाएँगे, अलंकार को मिलाएँगे आभूषण से, और जहाँ अप्रस्तुत कथन से प्रस्तुत का बोध हो वहाँ अन्योक्ति अलंकार होता है। और प्राकृतिक में मानवीय क्रियाओं का आरोपण ये आपका मानवीकरण अलंकार कहलाता है। और लोक मर्यादा की सीमा लांघकर वर्णन करना ये आपका अतिशयोक्ति कहलाएगा। और जहाँ एक ही शब्द दो बार आए वहाँ पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार होता है। चलते हैं एक वाक्य में उत्तर लिखिए, एक वाक्य में उत्तर लिखिए पर पहला प्रश्न है, किस काव्य में पूर्वापर संबंध नहीं होता है? तो इसका उत्तर हो जाएगा मुक्तक काव्य। मुक्तक काव्य। मुक्तक काव्य में पूर्वापर संबंध नहीं होता है। दूसरा देखेंगे, रामचरितमानस का प्रमुख छंद कौन सा है? तो ये चौपाई है। मुख्य रूप से दोहा चौपाई पर लिखा गया है, जो कि मुख्य रूप से चौपाई छंद है। इसमें दोहा चौपाई भी कह सकते हैं। अगला प्रश्न है, मुख्य रूप से स्थायी भावों की संख्या कितनी है? तो मुख्य रूप से स्थायी भावों की संख्या नौ है। नौ स्थायी भाव हैं और नौ मुख्य रूप से रस भी है। अर्ध सममात्रिक छंद क्या है? तो पांचवा का जो उत्तर है, अर्ध सममात्रिक छंद क्या है? तो इसमें आप लिख सकते हैं दोहा। दोहा इसका उदाहरण हो लिख सकते हैं, दोहा हो जाएगा। और छठवां प्रश्न है, बड़ी पड़ी अचानक नदी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, तब तक चेतक था उस पार, इन पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो छठवां का हो जाएगा अतिशयोक्ति। अति संयुक्ति अतिशयोक्ति अलंकार। और अगला प्रश्न है, गणों की कुल संख्या लिखिए। तो गणों की कुल संख्या कितनी होती है? आठ होती है। आठ। कौन कौन से? यगड़, मगड़, तगड़, रगड़, जगड़, भगड़, नगड़, सगड़। ये मुख्य रूप से, या इसको कहें कि आठ गण ही होते हैं इसमें। गणों की संख्या आठ होती है। और अगला प्रश्न चलते हैं, सोलह सोलह मात्राओं का चरण किस छंद में होता है? आठवां प्रश्न। तो सोलह सोलह मात्राओं का चरण किस छंद में होता है? तो इसका हो जाएगा चौपाई, चौपाई छंद में। और प्रश्न नंबर नौवा, प्रश्न नंबर नौवा है, साकेत एवं पंचवटी रचनाओं के रचनाकार का नाम लिखिए। तो इसमें हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त, मैथिली शरण गुप्त हो जाएगा उत्तर। और अगला प्रश्न है, मात्राओं की संख्या पर आधारित छंद क्या कहलाते हैं? तो ये कहलाते हैं मात्रिक छंद। आप सभी को पता है मात्रिक छंद कहलाएंगे।
और अगला प्रश्न है कि जिन कारणों से स्थायी भाव तीव्र होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो इन्हें हम विभाव कहते हैं, विभाव। ठीक है, तो ये आपके ग्यारह पूरे प्रश्न हुए। अब चलते हैं सत्य असत्य पर। सत्य असत्य, सत्य असत्य में पहला प्रश्न है, रामचरितमानस महाकाव्य है तो सत्य है। दृश्य काव्य में अभिनय तत्व प्रधान होता है, सत्य है। मात्रिक छंद में मात्राओं की गिनती निश्चित रहती है, सत्य है। वाणिक छंद में गण का बहुत महत्व है, यह भी सत्य है। रस के सात अंग हैं, ये असत्य है क्योंकि चार अंग होते हैं, स्थायी भाव, विभाव, अनुभाव, संचारी भाव। प्रश्न नंबर छठवां, जहाँ अलौकिक आश्चर्य का भाव उत्पन्न हो वहाँ बीभत्स रस हो, रस होता है, तो छठवां भी असत्य है। और कबीर, तुलसी, वृंद, रहीम आदि कवियों के भक्ति और नीति परक दोहे पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत आते हैं, तो ये सत्य है। आठवां, अन्योक्ति अलंकार में लोक सीमा को पार करके बढ़ा चढ़ाकर वर्णन किया जाता है, यह सत्य है क्योंकि यह अन्योक्ति में नहीं बल्कि अतिशयोक्ति का की परिभाषा है। बंठन के आए काले काले मेघ में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, तो ये सत्य हो जाएगा क्योंकि इसमें काले काले में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। इसके अलावा इसके जो अति लघुत्ति प्रश्न दिए गए हैं इनमें भी आप लोग देखेंगे क्योंकि दो प्रश्न आने हैं इसमें से चार नंबर के परीक्षा में, और इनको अच्छे से देख लेंगे। ए, मिलते हैं अगले वीडियो पे और उसमें हम देखेंगे इकाई तीन के सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को। तब तक सभी मित्रों एवं विद्यार्थियों को जय हिंद।